नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। आपके अपने चैनल JYOTI KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Ganesh Chaturthi की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामना। आज बनाते हैं Ganesh Chaturthi स्पेशल मोदक की रेसिपी। चलिए शुरू करते हैं बनाना।
आज बनाएँगे महाराष्ट्र के फेमस और पारंपरिक तरीके से बनने वाले उकड़े के मोदक, जो बिल्कुल एक चम्मच घी से बनेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम। एक ही बार में आप परफेक्ट तरीके से उकड़ी के मोदक बना पाओगे। कुछ टिप और ट्रिक्स को ध्यान में रखेंगे, जिससे मोदक बनेंगे बहुत ही स्वादिष्ट। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें, बनाइए, बताइए कैसे लगे। चलिए शुरू करते हैं। डेढ़ कप के करीब करीब ये मैंने चावल लिए हैं, राइस बोलते हैं नॉर्मल वाला। इसे दो तीन पानी से अच्छी तरह वॉश कर लिया था। पानी निकाल कर इसे सुखा लिया सूती कपड़े के ऊपर, अच्छी तरह ये सूख गए हैं। अब मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका फाइन पाउडर बनाएँगे। पहले इसमें एक चम्मच साबूदाना डालेंगे, जो व्रत में खाते हैं वो। इससे चिपचिपापन आ जाता है और मोदक बहुत ही बढ़िया बनते हैं। साबूदाना न हो तो कॉर्नफ्लावर वगैरह भी मिला सकते हैं। ये देखिए मैंने फाइन पाउडर बना लिया, फिर भी इसमें थोड़ा दाना रह जाता है, तो इसे छानना बहुत ही ज़रूरी है। मैदे की छन्नी से छान रही हूँ मैं, ये मेरी छोटी छन्नी है। आप चाहे तो सूती कपड़े बारीक वाला से छान सकती है, सूती कपड़े से। ये देखिए अच्छी तरह फाइन पाउडर बनाया, बिल्कुल भी ये जो बचा हुआ है आप इडली वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। इसे भी इस तरह भी छान सकते हैं कपड़ा लगाकर। ये मैंने मलमल का कपड़ा लिया है, इस पर छान रही हूँ, जिसे पनीर वगैरह बांध कर रखते हैं। चुन्नी वगैरह में भी आप सूती चुन्नी से भी छान सकते हैं। बिल्कुल भी दरदरा पाउडर न रहे, पीसने के बाद अक्सर रह जाता है, इसलिए इसे छानना बहुत ही ज़रूरी है, बिल्कुल मैदे की छन्नी से। अब एक कप माप लेंगे इसे, मेजरमेंट का ध्यान रखें जिससे उकड़ी के मोदक एकदम परफेक्ट बनेंगे। अब ये मैंने ड्राई फ्रूट लिए, बादाम, काजू, किशमिश। अब ये चॉपर में मैं इसे थोड़ा दरदरा पीस रही हूँ। ये इलेक्ट्रिक वाला चॉपर है, ये चार्ज करके रखना पड़ता है। इसमें सब्जी भाजी वगैरह भी अच्छी तरह चॉप हो जाती है, बिल्कुल बारीक फाइन अच्छी तरह हो जाती है इसमें वेजिटेबल वगैरह। इससे यहाँ से चार्ज कर लेते हैं, बहुत दिनों तक चलता है। ये देखिए मैंने दरदरा सा बना लिया, इसी तरह मुझे चाहिए था, बिल्कुल बारीक नहीं चाहिए था पाउडर इसका। इसी तरह काजू को भी कर लेंगे और घी में फ्राई कर लेंगे। एक कप तिल लेंगे और इसे भून लेंगे बिल्कुल मीडियम आंच पे। तर तर की आवाज़ आती है इसे भूनने से। इसका स्वाद सारण का भर जाता है। भरावन वाली फीलिंग तैयार करेंगे। थोड़ा पीस लेंगे और थोड़ा बचा कर रख लेंगे।
थोड़ा पिसा हुआ पाउडर डालेंगे और थोड़े साबुत डालेंगे, जिससे मोदक का स्वाद बढ़िया आता है। अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं, वैसे कोकोनट और गुड़ से भी बना सकते हैं। ये मैंने गुड़ लिया है आधा कप के करीब करीब। ग्रेटर से ग्रेट करेंगे, इससे लोच आ जाता है। अब इसको बॉल में ट्रांसफ़र करेंगे। आप चाहे तो इसको गर्म कर सकते हैं, पर वो कड़क हो जाता है बाद में रखने के बाद, इसलिए मोदक में डालने के बाद ही मेल्ट होगा तो ज़्यादा अच्छा लगता है। अब जो थोड़े से तिल बचा के रखे थे वो डाल देंगे। ये थोड़ा दरदरा पाउडर बनाया था तिल का, वो डाल देंगे। गुड़ का पूरा डाल देंगे। गुड़ का बूरा बहुत ही बढ़िया लगता है इसमें। कोकोनट का बूरा डालेंगे आधा कप। और ये सारण लंबे समय तक ख़राब नहीं होता, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। ये ड्राई फ्रूट डालेंगे दरदरे किए हुए, फ्राई किए हुए, इससे स्वाद बढ़ जाता है। इलायची पाउडर और खसखस डालेंगे भुनी हुई, खसखस ज़रूर डालें। और भी ड्राई फ्रूट की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं आप टेस्ट के हिसाब से। अच्छी तरह इसे मिक्स करेंगे और फिर दो चम्मच देसी वाला घी डालेंगे। एक बार मेरी तरह से आप फीलिंग बनाकर देखें, आपको बेहद पसंद आएगी फ्रेंड। वैसे तो कोकोनट और गुड़ से बन जाती है या खजूर से बन जाती है, पर एक बार तिल वगैरह डाल के देखें, स्वाद और भी बढ़िया आता है मोदक का। प्लीज़ अगर मेरी रेसिपी ज़रा सी पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। नए तो सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। ये देखिए सारन अच्छी तरह बन चुका है। दूध को मैंने गर्म करके थोड़ी चीनी मिला ली थी, अब इसमें केसर के धागे डालेंगे। इसका यूज़ मैं बाद में बताऊंगी। आप प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो देखें जिससे आपको मेरी पूरी रेसिपी समझ में आए। ये थोड़ा घी लगा लेंगे छन्नी को। आप कोई छन्नी छेद वाली हो उसमें भी रख सकते हैं। ये केले के पत्ते रख दिए जिससे चिपकेंगे नहीं मोदक। एक कप पानी डालेंगे और एक चम्मच घी डालेंगे। अच्छी तरह इसे गर्म होने देंगे। और जो चावल का आटा एक कप मापा था, मेजरमेंट का ध्यान रखें, उसी हिसाब से डालें। ये पानी अच्छी तरह उबल गया है और मिक्स कर दिया है घी को। थोड़ा थोड़ा करके पाउडर डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। पानी और चावल का आटा अच्छी तरह मिक्स गीला होना चाहिए। दस पंद्रह मिनट के लिए इसे ढक्कन रख देंगे रेस्ट होने के लिए। फूल जाएगा आटा, नरम हो जाएगा, बिल्कुल भी सॉफ्ट। और इसका जो ढक्कन में छेद था वो भी बंद कर दिया मैंने, थोड़ा सा उसमें कागज़ लगा के, जिससे भाप बाहर नहीं निकलेगी। बिल्कुल सॉफ्ट, मुलायम और फूल कर अच्छा हो जाएगा आटा।
इसे बंद कर दिया मैंने, जैसे अब पानी रख देंगे स्टीम होने के लिए, मोदक के लिए, जिससे अच्छी तरह ये गर्म हो जाए। डेढ़ कप के करीब पानी है। अब इसके छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे छोटे छोटे बॉल, जिसे मोदक में भरने में आसानी होगी। और उसके अंदर जो जब मेल्ट होगा ना ये गुड़, नारियल, तिल, सभी गुड़ अच्छी तरह मेल्ट होता है ना, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है फ्रेंड, गुड़ और नारियल और तिल से, ड्राई फ्रूट से। अब ये दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं, थोड़ा गुनगुना होने पर ही निकाले इसे, जिससे ये अच्छे मोदक बनेंगे, बहुत ही बढ़िया बनेंगे। हर मनोकामना पूर्ण होती है मोदक चढ़ाने से गणपति बप्पा को। दुर्वा और शमी के पत्ते, शमी के फूल आप ज़रूर चढ़ाएं, लाल फूल गुड़हल का। ये गिलास से मैंने थोड़ा सा इसे अच्छी तरह मसल लेंगे। जितना आप अच्छी तरह से मसलेंगे ना, उतने मोदक बढ़िया बनेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने घी लगा लिया था गिलास के नीचे। आप कटोरे से भी मसल सकते हैं। अभी गर्म था इसलिए मैंने गिलास से किया है, इससे और अच्छी तरह हो जाता है गिलास कटोरे से। अब हाथ से मसलेंगे, थोड़ा सा पानी लगाते रहेंगे। आवश्यकता हो तो थोड़ा सा पानी लगाए। मैंने हाथ लगा लिया है थोड़ा पानी का, जिससे मसल मसल लेंगे। तो आटा अच्छी तरह गूंदेंगे ना तो मोदक बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। ऊपर से थोड़ा एक चम्मच घी लगा लेंगे, देसी वाला, चिपकेगा नहीं। ये देखिए कितने बढ़िया आटा गूंदा है। और सब तैयारी पहले से कर लेंगे। आप छोटी सी लोई लेंगे। अब एक दो तरीके बताती हूँ मोदक बनाने के, आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। हाथ से इसे फैला लें, किनारों को बिल्कुल बारीक रखें, पतली सी रोटी रखें, बिल्कुल पूरी की पतली पूरी बेले इसे हाथ से करें। आप चाहे तो बेल भी सकते हैं। देखिए बिल्कुल भी चीरे नहीं पड़ी हैं, क्योंकि साबूदाना डाला है चिपचिपापन के लिए, तो इससे बिल्कुल चीरे नहीं पड़ती। अब इस कटोरी की तरह बना लेंगे और इसे कली बना लेंगे छोटे छोटे ऐसे मोड़ मोड़ के। अब इसे अच्छी तरह इस तरह भी आप बना सकते हैं, जैसा चाहे आप वैसा बना सकते हैं। और छोटी छोटी और ज़्यादा कली आपको आवश्यकता है तो आप और भी पास पास में ले लें उस हिसाब से। देखिए कितना बढ़िया मोदक बना है। अब दूसरा मोदक बनाएंगे सांचे से, थोड़े सांचे में चिकनाई लगा लेंगे, ये देखें, जिससे चिपकेगा नहीं। आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा पिस्ता वगैरह भी लगा सकते हैं। अंदर से अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे अंगूठे से या उंगली से दबा दबा कर। बिगनर लोग भी इसे बना सकते हैं आसानी के साथ। अब इसके अंदर जो लड्डू तैयार किया था वो डाल देंगे। देख इतना खोल बनाए, अच्छा गड्ढा सा बना लेंगे खोल सा।
अब ऊपर से थोड़ा सा फिर चावल का आटा लगा देंगे, बंद हो जाए और आहिस्ता से इसे खोलेंगे। एक समान मोदक बनेंगे। मैंने इसी तरह सांचे से बनाए, जल्दी से बन जाते हैं और एक जैसे बनते हैं। ये देखिए, सभी मोदक इस प्रकार बना लेंगे। आपको जो तरीका पसंद हो मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में। ये सभी को मैंने बना लिया है। अब केले के पत्ते के ऊपर रख देंगे। अगर आपके पास पत्ता न हो तो सूती कपड़ा फैला ले और थोड़ा गीला करके फैला ले, जिससे चिपकेगा नहीं। अब स्टीम होने के लिए मैंने पानी पहले ही रख दिया था। अब उसको 10-15 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रख देंगे। ऊपर से दूध डाल देंगे। जो मीठा वाला दूध केसर वाला किया था वो डालेंगे, जिससे सॉफ्ट बनेंगे मोदक, बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट बनेंगे। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखें फ्रेंड, आपको बेहद पसंद आएंगे। आपको और भी रेसिपी टिप्स मेरे चैनल पे देख सकते हैं। मैंने बहुत सारे मोदक डाले हुए हैं, कई तरीके से मोदक बनाए मैंने, रागी के मोदक और सिर्फ दो चीज़ों से मोदक बनाए। अब इसे ढककर रख देंगे 10-15 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए। देखिए कितने बढ़िया बने। अब इसे इसी तरह बंद कर दिया मैंने 5 मिनट बाद में निकालूंगी। ये देखिए निकाल लिए मैंने। अब इसे तोड़कर बताती हूँ कितनी बढ़िया फीलिंग बनी है और अच्छी तरह मेल्ट हुआ है। देखिए चारों तरफ मेल्ट हुआ है गुड़ अच्छी तरह, गुड़, नारियल, तिल, ड्राई फ्रूट। तो आप कब बना रहे मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। तो मिलते नई रेसिपी।